सरकार से मैं मांग करता हूँ, कोराना पेसेंट को एम्बूलेंस फ्री किया जाए, कम्प्लिट फ्री किया जाए, लोग जिन्दगी और मौत की जिन्दगी जीते हैं, जिन्दगी तबा हो चुकी, पैसे नहीं है गर में, लेकिन एम्बूलेंस वाले चब तक पैसा नहीं लेत मैं कल भी कहा किसी भी किम्मत पर फ्रादेट डर्शिगों को अंध्रा के तरफ पर आप फ्री करिए एक महने से उपर हो गया और अभी तक लाखों चांद चली गई और इनका अलाओदीन का चिराग हो गया एक अभी कि एफ आयर लॉज होना चाहिए कि सरकारी पैसे का दुर्प्योग हुआ सरकारी पैसे का एंबुलेंस नीजी घर में क्यों सरकारी पैसे का एंबुलेंस का पैसा कहां गया और जिस सरकार को बीजेपी की सरकार है जिस सरकार को ड्रैवर देने की और एंबुलेंस के बेगर पूरा बिहार में लोग मर रहे हैं पूर्णिया से सिर्ली गोरी 24 जार पटना 30 जार दर्बंगा से पटना 16 हजार 20 जार पूरा बिहार मर रहा हो यह क्या है क्यों खोले आप ये क्यों क्यों खोले प्रैनिंग कोलेज खोलने की जौरत क्या थी और सरकार क्यों सोई हुई थी इससे पता चलता है कि सरकार बिहार को मारने में विहार की जनता को मारने में कोई कसर मांकी नहीं रखा पटना में एक किलो मीटर का एंबुलेंस 12 किलो मीटर 12 जार और इंटार किमनल एंबुलेंस से राता है माप्या गोली बारुद होती है क्यों 18 रुपया सरकार से मैं मांग करता हूं कोराना पेसेंट को एंबुलेंस फ फ्री किया जाए लोग जिन्दगी और मौत की जिन्दगी जीते हैं जिन्दगी तबाह हो चुकी पैसे नहीं है घर में लेकिन अम्बूलेंस वाले चब तक पैसा नहीं लेते तब तक लाते नहीं हो रास्ते में मार देते हैं मैं कल भी कहा किसी भी किमत पर फ्राबेट नर्सी गोहम को आंधरा के तरफ पर आफ्री करिए फिर एमडी सिवार एमडी सिवार एक महने से उपर हो गया और अभी तक लाखों चान चली गई और इनका अलावदीन का चिराग हो गया रंडी सिवार हमारे नेता प्रेंचन सिंग्जी का छेत्र वो घर है इनसे पूछिये कितने दिनों से वहां मिलें से लगए और आज अभी हम मोद आगरा करेंगे हमारे नेता प्रेंचन सिंग्जी तैयार है चालिस ड्राइवर को लेकर के लासेंस के साथ कहां पर ड्राइवर भेजा जाए प्रेंचन सिंग्जी का नंबर हम ओपन करने जा रहे हैं 933-4123-702 933-4123-702 जहां भी सरकार का अबुलेंस ड्राइवर के वेगर ख़रा है आप प्रेंचन सिंग्जी को टेलिफॉन करें ड्राइवर मोई आई करें हमारे ड्राइवर सारे तैयार है किस वक्त रूडी जी को ड्राइवर चाहिए प्रेंचन सिंग्जी को फॉन कर ले उन्हीं के परिबार उन्हीं के घर के हमारा कोई मतलब नहीं था रूडी जी को आहाथ करने का मैं दिल से कह रहा हूँ हमें जानकारी मिली वहां एंबुलेंस लगा था हमें चला गया जबकि मैंने पहले ट्विट किया और कर प्रेस कॉन्फरेंस में बोला और तब वहां से एंबुलेंस को पीछे लगा दिया गया तो हमें जानकारी मिली कि वहां एंबुलेंस है इसलिए हम घए हम रूडी जी हमारे लिए टार्जेट नहीं हो सकते और जो व्यक्ति हर पैसेंट को उठाता हो चूता हो जिसकी जिन्दगी मौत के साथ जूशती हो राजनिती क्या करेगा जो हलपल समसान जाने की तियारी करे और अब तो उनके लोग धंकी दे रहे हैं कि उल्टा गिंती शुरू हो गया पपुया दब जब वो जोरत होगी दो ओडियो मैं दूँगा आप लोग आज मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि इंक्वारी पैसे का गमन सिमिल सार्जेंट पर केस और संबित पात्रा जी बताइए पपुया दब के पास दो वेंटिलेटर था मेरे अपने पैसे के वपोती तो आपके पेट में दराद हो रहा था जल्दी अस्पताल भेज दीजिए जबकि छेचेशे साथ साथ वेंटिलेटर अस्पताल में भेजा हुआ हूँ जहां से इमर्जंसी होती है पपुया दबेजते है और जेलियर है मेरा फादर हो या कोई मोदी जी हो या नितीज जी जब सिस्टम के द्वारा इंसानियत हो रहां आदमी को मारा जाएगा तो पपुया दब मरने की तियारी करेगा हमें मरने से कोई डर नहीं इसका जवाब दे दें नितीज जी से आगरा करेंगे इसकी पूरी इंक्वारी हो MP लैट्स का गारी घर में कैसे प्राइबेट जगों पर कैसे और ये सारे ड्रैवर तयार लैसेंस ड्रैवर है अभी लम इसकी सरकारी नोक्री लगे शरकार जहां कहेगी सरकारी नोक्री के लिए हमारे ड्रैवर जाने को तयार और कुछ पूछना हो तो पूछना यह इस्तिफादे दिये दर्भंगा PMCH के अधिक सक उन्होंने एक लेटर जारी किया उन्होंने का कि हम एक दिन पहले पहले जो है उन्होंने सब कुछ लिख दिया है कि मेरे पास कुछ नहीं है ना और्ट सॉर्सिंग है ना कुछ है इसलिए मैं नोक्री में नहीं राज लगता यह बात बेतिया के भी कहे तो अब जब एक भी पदाधिकारी रहने को तयार नहीं है इनके यहां बेंटिलेटर की मसीन नहीं है ओक्सिजन नहीं है कर हम गए थे स्वास्थ मंत्री जी के कुरंटाइन शिमान सर वहां कोई नहीं था वहां एक भी आईसियो रूम नहीं एक भी वेंटिलेटर नहीं ओक्सिजन में पाइप नहीं और ना तो आश्चर्ज होगा कोई दबाई रिम डिसीवर चालिस्थ हो प्राइबेट को दो सा और वहां सो पेसें थे चालिस्थ हो और आईसियो कुछ नहीं वेंटिलेटर नहीं ओक्सिजन में कोई पाइप नहीं और स्वासमंत्री का जीला बारेबा मैं स्वासमंत्री मेरे भाई है मैं इस्तिफार नहीं मांगूंगा लेकिन उनसे आग्रा करेंगे हैं पूरा देश एक लाग से उपर ट्वीट पर उनको इस्तिफार मांगा जा रहा है तो भाई को टै करना है कि जनता आप से क्या चाहती है और आपको क्या करना लेकिन मैं रूडी जी से आग्रा करूंगा कि हम भाई हैं धमकी न दीजिए हम छपड़ा भी लड़ सकते हैं हम सिबान भी लड़ सकते हैं धमकी न दीजिए हमको पालगंग भी लड़ सकते हैं पटना भी लड़ सकते हैं और राजनिती हर आदमी को जिम्मेदारी है पूरे देश की करने की और राजनिती चमकाने की आदत हमारी नहीं है विदांस लोगसभा मारे तब भी बार तब भी कोराना और विदांस सभा में हमारी पार्टी परफॉर्मेंस नहीं की सभार गई तब भी पपू यादब विपक्च और सतापक्च तो आप जिम्मेदारी निभाली जिए पपू जाके घर में बैठ जाएगी लेकिन यदि आप जन्ता को मारते रहेगा रावन कंस बनके जलाज बनके तो पपू यादब आपको जगाता रहेगा सरकार की नींद खोलती रहेगी आप लोग धित्रास के तरफ अंधभक्ती मत करिए और हमें दुनिया में ना उपर से नीच पपू यादब करता है कई दाजियों में देखा गया है कि बिहार में कई जिलों की तस्वीर आई है कि वेंटिलेटर था है लेकिन उस पर धूल ठाक रहे है ऑपरेटर नहीं है अक्वार टीवी चैनल सासाराम से लेकर करके एक जगा दिखा रहा है बिहार को भी ट्रेंड इस तरह बूलाना चाहिए बहार के राजियों से अगर बिहार में कुछ है ही नहीं वेंटिलेटर पड़ा हुआ है सभी जगह हलात अच्छे नहीं है बेंट लगाने का किसी के पास बहुत कम लोग जब यहां पर एमडी डॉरक डॉक्टर भी 20-25 से जादे नहीं है पूरे इसी कोसल विकास के अंदर उभी ट्रेनिंग देना था और सब पैसा घोटाला कर लिए इसलिए मोदी जी को हटाना पड़ा तो पहले बीजेपी को समझाईए अ तब हमको समझाईए दनवाग बीजेपी के युवा नेता ने भी ट्वीट किया है गौरब ने कहा है आप दे उसके उनके गौं से फोन आ रहा है कि हम ड्रैबर देने को त्यार है और मैंने अपने रास्तिये महासर्चीव को कह दिया हो जहां एम्बुलेंस पे ड्रैबर नहों हो आप ड्रैबर देगे वो खर्च प्रेम्चन सिंग्जी उठाए कुल कितने ड्रैबरों के वेवस्था अभी हो गई गिल लिजिए गिलिए गिना ये एक दो तीन चार पांट छो साथ आठ नो दस एगारह बारह तेरह चौदर पंदरह सोला सत्रह ठारह उनाइस बीस अकाइस अभी अकाइस है यहां कि इदर रहे हैं कि इस यह देखिए लाइस लाइस चौबीस लैसन्स का लाइसन्स निकालो देखिए कलूब लैसन्स निकालो चालिस दैवर हैं इनके पास तैयार है यह भी सबका नाम लिख करके हम लोग गौवर्मेंट को भेज़ दे जा रहे हैं प्रेम्चंसिक जी अभी दें समर्पित करें अब आप अब आप लोग बोजिए चालो